पातरता परिक्ष्यापास आवेदकों को क्यों न किया जाए निक्ति प्रक्रिया में शामेल याजका पर सुनवाई करते हुए हाई कोट ने सरकार को नौटिस चारी कर पूछा श्योक्त पातरता परिक्षय पास लेकिन मेरिट में नीचे रहने वालों को ग्रुप C.W.D. के 32,000 पदों के लिए एयोग्य करार देने के मामले में पंजाब हरियाना हाई कोट में पुनर विचार याच का दाखिल की गई याच का पर हाई कोट ने हरियाना सरकार व अन्य को नोटिस चारी कर पूछा कि क्यों ने सभी पातरता प्रिक्षय पास आवेदकों को भरती में सामिल किया जाए इससे पहले सरकार ने पदों में चैर गुना आवेदकों को ही स्क्रीनिंग तेस्ट के लिए बुलाने का निर्णे लिया था जिसे चुनोती देने वाली याच का हाई कोट ने खारिज कर दी थी आशिस कुमार वा अन्य ने याच का दाकिल करते हुए हाई कोट को बताया था कि हरियाना सरकार ने ग्रुप C वर D के पदों को भड़ने के लिए शुक्त पातरता प्रिक्षय लेने का निर्णे लिया था प्रिक्षय में 50% अंकों को सामने सिरनी के लिए और 40% अंके आसरित सिरनी के लिए क्वालिफाइंग अंक तै किये गए थे 11,22,200 आवेदकों ने इस प्रिक्षय को दिया था इस प्रिक्षय में पंजी कराया था और 7,73,000 ने प्रिक्षय दी थी इसके बाद सरकार ने परिक्षा का प्रेणाम गोशित किया 2,92,000 आवेदक परिक्षा में सफल रहे इसके बाद परिक्षा पर सरकार ने निरने लिया कि विग्यपती पद के चार गुना आवेदकों को ही स्क्रीनिंग टेस्ट में बुलाए जाएगा याजी ने कहा था कि इस परकार नेम को बदल कर परिक्षा पास करने वाले अन्य आवेदकों को वंचित करना अन्या है परिक्षा पास करने वाले सभी आवेदकों को इन पदों के लिए मौका दिया जाना चाहिए हाई कोट ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना फैसला सुनाते भी कहा कि यह सरकार को तै करना है कि उन्हें बढ़ती कैसे पूरी करनी है सरकार के निर्णे में याजका करता ने कोई ऐसी खामी नहीं बताई जो समयधानिक अधिकारों को हन्न करती हो सरकार दोरा भरती के लिए बनाया गया क्रमचारी चेन आयो के लिए इसके लिए विशेशक्यता रखता है और योग्य उमिदवारों की भरती जल्द पूरी हो इसके लिए निर्णे लिया गया है ऐसे में हाई कोट ने सरकार के निर्णे पर मोहर लगाते वे प्रावधान को चुनोदी देने वाली याजका खारिज कर दी थी इस पर मामले में पुनर विचारियाज का दाखिल करते वे हरियना सरकार के निर्णे को खारिज करने की मांगी गई है